सब्सक्राइब कोई शब्द नहीं के कि इसी इना दातानुवाद की में करिये इनने इननी जल्दी सारे मामले नू सुल जाये सानू जेना ने वार्दाद किती हैं विक्तिम भी लब के दिते ने ते दोच पेड़ा भी मरवाई आने मेरे पराने मेरे तो हम मुल्दमों तक पहुंचने में काम जाब होगे जबके हमारे पास कुलू सरफ एक ताके जी सफेज रंगी गाड़ी पर मुल्दमाना आए था पर सितनी सी बात लेकन वो गाड़ी जिसमें इस सुलिये के मुल्दम बैठे हो बालों का रंग सुनेरा हो तो उसको लेके फिर ह बालों का रंग सुनेरा और गाड़ी सफेज और हमने इनका जो मर्कजी मुल्दम है जो गैंक का सरब्रा है गैर मुल्की है वो शारुख खान उसको हमने ग्रिफ्तार कर लिया असलामने कि अबना देखने हैं क्राइम फाइल मेरा नाम यासर शमौन खान है सी यह यह मार्ड मुल्दमान है नाजरीन जिनको पुलिस ने गिरफ्तार किया है अपनी महारत के साथ और यह और्गनाइज क्राइम यूनिट के हिस्से में कामियाबी है यही बहुत बड़ी कामियाबी है और आप देख सकते हैं यह दो मुल्दमान है जिनका यही मास्टर माइंड से और पसे पढ़ता हैं और वो इन्वेस्टिकेशन के ओपर असर ना कर जाएं तो कोशिश करें इन्वेस्टिकेटिव अजरात के अभी इन से बात ना की जाए क्योंकि बहुत सरे एहम राज होते हैं आगे तफ्तीश की रूफ मतासर ना हो जाए उसको बचाने के लिए तो हम को परसाई का बाइस भी बनावा था और एक चैलेंज भी था बर्ग में सिक्ष यात्रियों के साथ होने वाली डिकेटी ने एक तफ़ा तो वतने अजीज पाकिस्तान की इज़त को दौव पे लगा गया था और्गनाइज क्राइम यूनिट की जाने पूरे मुल्क की आँखे लगी हुई थी हमेशा की तरहां तमाम तर्व विंक्स जो पुलिस के हैं उसमें फिर और्गनाइज यूनिट ने बाजी ले ली और एस एस पी सौथ आफ़ताब हमत फुलरवान साथ जो इस केस को लीड कर रहे थे इन्हों ने अपनी महारत के साथ अपनी जाफशानी के सा ना सिर्फ मुल्जुमान को गिरिफ़तार किया बलके उनसे माल मस्रूका भी बरामत कर लिया और मजीद गिरिफ़तारियों के भी इमकानात हैं मुल्जुमान हम आपको दिखा चुके हैं SSB صاحب हमेशा ही ये सेरा आपके सर के उपर आता है ये कोई खास करम नौदिया अला की खाससाब मैं मिश्कूर हूँ आप में बड़े उच्छा आलवाज में मेरा दारूप करवाया शुक्त लेकं मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि ये काम चिर्म सिर्फ मेरा नहीं है ये टीम वर्क है EU में बनियादी तोर पे लहौर पुलीस में से जो क्रीम है उसको OCU में लाया जाता है और फिर जो OCU की क्रीम थी उसको इस केस पे टास्किंग दी गए ठीक हो गया ला का बड़ा शुकर है हमने इसमें इनसानी जराय के साथ पुलीस के रवायती तरीकों के साथ साथ इंटेलिजन्स को भी मुकमल इस्तमाल किया अचा इसको इसमाल किया गया फिर इसमें जो CCTV कैमरा की रिकॉर्डिंग सी उनको देखा गया कंप्यूटर में जो साथ का रिकॉर्ड थे उनको देखा गया तो हम मुल्दमों तक पहुचने में काम जब होगे जबके हमारे पस ब सफएद रंग की गाड़ी पर मुल्दमाना आया था पड़ी इसी को लेके चलना वागों नबर प्लेट भी जा लिए रहे दोहर में लाकों गाड़ीयों का रांग सफएद है लेकं वो गाड़ी जिसमें इस सुलिये के मुल्दम बैठे हों बालों का रंग सुनारा हो तो उ लेकिन हो वहां से जा चुके थे उसके बाद फिर अगला मरला शुरू हो गया पूरे पाकिसान में रेट किये गए और हमने इनका जो मरकजी मुल्जम है जो गैंग का सरब्रा है गैर मुल्की है वो शारुखान उसको हमने ग्रफ्तार कर लिया है वो गैर मुल्की लेकिन अभी तक्तिष्की रूम मतासर ना है इसलिए हम मुल्क का नहीं पूछेंगे एसस की सबसे हम एक सवाल बड़ा एहम करना चाहेंगे सर आप से के अब यूनिफार्म के अंदर यूनिफार्म कहां से मिल जाता है फिर वाकी टाकी तो हर बंदे के पा नहीं रैया क्या कॉऽ का काभा किबला है है सबाब आप सही के है इसलिकी कानून साजी की जरूरत है. कि आप पोलीस यंफॉर्म दुकानों पर फरोगत ना कर सके। अब दुकानों पे फरोगत करने से ये कि कोई भी क्रिमिनल वहां पे पुलीस की यूनिफॉर्म खरीद लेते हैं, वाकी टॉकी खरीद लेते हैं और फिर अपने आपको शोग करते हैं कि हम लाइंफॉर्सिंग एजनसी से हैं। उससे ना सिरुख लाइंफॉर्स साथी की दुरूरत है कि पुलीस यूनिफॉर्म और वाकी टॉकी टॉकी बगार लेसंस के और बगार उत्रोइज बंदे के किसी को फरोगत ना हो सके। अच्छा सर ये जब आपने मुल्जुमान वगरा गिरफदार किये तो को टीम को इनाम का भी कोई फैसला किया क्योंकि और ये वतने अजीज की इजद बचाने वाली बात थी एक मुश्किल तरीन काम था जो आपने और आपकी टीम ने किये हमारे लिए सबसे बड़ा इनाम ये है कि हम पाकिस्तान के बेटे हमने अपने मुल्क की हुर्मत और वकार पे हर्फ नहीं आने दिया स्बहाना इस शौर किसी भी बहादर किसी भी मुजाहिद किसी भी ऐसे दलेर आदमी के लिए ये वाकिही तमगाए इम्तियाज और तमगाए जुरत की हैसियत रखता है कि एक ऐसा काम जो नमुम्किन था और जिससे जगरसाई भी हो रही थी वतन अजीज पाकिस्तान की उसे बचा ल लिए नमुम्सिस अलहमदलिल्ह मकमल तोर के उपर तमाम तर जदीद अलाग के साथ लैस हैं और अपनी महारत और अपनी जहानत के साथ हर बड़े से बड़े वारदाद और हर बड़े से बड़े जर्म की तह तक पॉइंच सकता है वह गुरु देव खालसा ते वह गुरु अब तरा जाते निकल गया होएगा था बैसारे नूं बहुत ही फते बलानी है वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फते जड़े साथा सिखाना आए कर आसी करने है कि जी आया करने है ठीक है कि यह वार्दा तो होई एक मिन्ट दो मिन्ट लेगी ते सानू है कि यह की हो गया पर उदे तो बाद दा जड़ा रिस्पॉंस साथे बाई पाजी और अंदा मिले सानू साथी लोपल जड़ी पुंची असी साथे कोड़ कोई शब्द नहीं कहें कि यसी इना दा तनवाद की में करिया इनने जल्दी सारे ही मामले नू सुल जाया है सानू अच्छा दो ब्रॉब्द के दिल राजी हो गया है इस गड़ तो रहो नवी शबास है मैं पंजाब्दी पुल्स जड़ी है कम कर दी है नाजिन यही सबसे बड़ी बात होती है कि वतने अजीज की पुलिस जब हमसाया मुलक की बेटियों की इज़त के राखे बन जाते है ना तो फिर वहाँ पर आप यकीन जानिये कि सीने चोड़े हो जाते है सेद हसनान हैदर डियस पी और्गनाइज क्राइम यूनिट किसी तारूफ के मताच नहीं है जिस केस में दिल्चस्पी लेते हैं उसकी आखरी बन्यादों तक पहुंच जाते हैं आज वतने अजीज पाकिस्तान अगर अलहमदलिल्ला सर उठाकर ये कह सकता है कि हम सिर्फ और सिर्फ अजीज पाकिस्तान की नहीं बलकर इर्दिग्रत के ममालिक से आने वाले तमाम लोगों की मकमल तोर पे हिफाज़त का बीड़ा उठा सकते हैं तो इसमें कोई दोराय नहीं है अपना बहुत ख्याल रखिएगा अलाहाफिज